अगर आप अपने लिए, अपने लव्ड वंस के लिए एक्यूरेट प्रेडिक्शंस करना चाहते हैं और आपके मन में बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, बहुत सारे सवाल आ रहे हैं जिनके जवाब आपको नहीं मिल पा रहे हैं, watch my free training program जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए April 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि अप्रैल मंथ में आपके Partner की आपके लिए इस Relationship के लिए क्या एनर्जीज रहेंगी, finally you know April month में क्या हो रहा है, कौन सी छोटी छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप अप्रैल मंथ की एनर्जीज को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं April 2024 की Love Tarot Reading. चलिए Aries, आप लोगों के लिए देखें कि April 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली अप्रैल मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है नाइट ऑफ पेंटिकल्स। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर अप्रैल स्टार्टिंग में आप काफ़ी सेफ, काफ़ी सिक्योर होकर चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, यानी कि आप किसी भी तरीके का रिस्क, किसी भी तरीके का चांस नहीं लेना चाह रहे हैं और शायद इसीलिए एक पॉज भी आप लेते हुए दिख रहे हैं। काफ़ी प्रैक्टिकल, काफ़ी रियलिस्टिक होकर चीज़ों को डील कर रहे हैं और इसी एनर्जी के लिए सब Aries के लिए डिफरेंट सर्कमस्टांसेस, डिफरेंट सिचुएशंस रहेंगी। लेकिन नाइट ऑफ पेंटिकल्स के नीचे टुगेदर अगेन का कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। अगर आप दोनों लॉन्ग डिस्टेंस Relationship में हैं तो हो सकता है आप अपने Partner के साथ होना चाह रहे हैं, यानी कि आप ट्रैवल करके Partner के पास जाना चाह रहे हैं, या आपको लग रहा है Partner आपके पास ट्रैवल करके आए, या देखिए अगर कुछ इशू, मसला आप दोनों के बीच में रह रहा था, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन रह रहा था, किसी भी लेवल पे एक डिस्टेंस आया था, तो Partner के साथ आप दोबारा होना चाह रहे हैं। एंड देखिए अगर सब कुछ ठीक ठाक है तो यहाँ पर टुगेदर अगेन का कार्ड कहता है कि आप अपने Partner के साथ एक टुगेदरनेस हमेशा के लिए चाह रहे हैं और इसी से ही रिलेटेड बहुत सेफ, बहुत सिक्योर होकर चीज़ों को डील कर रहे हैं। एंड कहीं मिड अप्रैल के लिए सेवन ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि हो सकता है कि कुछ टाइम से या मिड अप्रैल में बहुत सारी चीज़ें आपके मन में, माइंड में चल रही हैं, बहुत सारी चीज़ों में आप इन्वॉल्व भी हैं और इसीलिए शायद बहुत डिस्ट्रैक्टेड सी एनर्जीज पीछे अगर रह रही थी तो मिड अप्रैल में आप सारी ही डिस्ट्रैक्शंस को साइड में रख के जो भी आप चाहते हैं इस Relationship से रिलेटेड, Partner से रिलेटेड, उस पर फोकस करना चाह रहे हैं या फिर फोकस कर रहे हैं, या पीछे अगर आप सोच बहुत ज़्यादा रहे थे, उतना एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे थे, तो अप्रैल मंथ में कहीं कॉन्क्रीट तरीके से आप एक्शन इनिशिएटिव्स लेना चाह रहे हैं या फिर ले रहे हैं। और एंड अप्रैल कहीं बहुत ग्रेट नहीं जाता हुआ दिख रहा है।
द हैंगमैन का कार्ड कहता है थोड़ा सा स्टक महसूस कर सकते हैं, जहाँ पे आपको ऐसे लग सकता है कि बहुत कुछ करना चाहते हैं नहीं कर पा रहे हैं, बहुत कुछ कहना चाहते हैं नहीं कह पा रहे हैं, और कहीं you know फिर से मैं कहूँगी आपको ऐसे लग सकता है आपके हाथ बंधे हुए हैं, पैर बंधे हुए हैं, तो एक स्टक सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। कुछ Aries के लिए हो सकता है कि आप थोड़े कॉम्प्रोमाइजेस, थोड़े एडजस्टमेंट्स कर रहे हैं। एंड डीपर लेवल के लिए डर्टी एंड मेसी का कार्ड कहता है कि थोड़ी सी situation you know dirty messy means complication हो रही है। और देखिए मैं ये नहीं कह रही कि Partner के साथ आपकी कोई कॉम्प्लिकेशन हो रही है, कभी-कभी सिचुएशन सर्कमस्टांसेस ऐसे होते हैं कि हमारे माइंड में ही बहुत एक कॉम्प्लिकेशंस होनी शुरू हो जाती हैं। इनफैक्ट मैं ये नहीं कहूँगी कि माइंड में कॉम्प्लिकेशंस होनी शुरू हो जाती हैं, हमारा माइंड चीज़ों को डिफ़िकल्ट तरीके से परसीव करने लगता है, हम माइंड में थोड़ा सा परेशान होने लगते हैं। और कभी-कभी एक्सटर्नल लेवल पे फिर से मैं कहूँगी कि चीज़ें बड़ी मेसी सी हो जाती हैं, तो वैसी सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो आपके Partner के लिए यहाँ पे स्टार रिवर्स का कार्ड कहता है कुछ टाइम से या फिर अप्रैल स्टार्टिंग में थोड़ा सा एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड में होते हुए दिख रहे हैं, जहाँ पे किसी भी चीज़ को लेकर एक उम्मीद खोते हुए दिख रहे हैं और कहीं you know उनको ऐसे लग सकता है कि क्लैरिटी नहीं है, बहुत डायरेक्शनलेस महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और हो सकता है कि कुछ Aries के Partner को ऐसा लगे कि जितनी अप्रिसिएशन, रिकग्निशन वो आपसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं, डिज़र्व कर रहे हैं, चाहते हैं, उतनी आपकी तरफ से अप्रिसिएशन, रिकग्निशन नहीं मिल रही है। एंड क्विक रिप्लाईज का कार्ड कहता है कि जो भी सरफेस लेवल पे वो महसूस कर रहे हैं, आप अगर उनसे कुछ कह रहे हैं तो बहुत जल्दी जल्दी आपको रिप्लाई बैक कर रहे हैं, बहुत जल्दी जल्दी आंसर कर रहे हैं। और देखिए अगर इसके हिसाब से देखें तो कहीं डेफिनेटली उनके मन में आपके लिए फीलिंग्स हैं, उनके मन में आपके लिए लव है। और देखिए मिड अप्रैल के लिए कहीं टू ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है पीछे अगर वो डिसीजन नहीं ले पा रहे थे, चॉइस नहीं कर पा रहे थे या फिर स्टक महसूस कर रहे थे, तो इस एनर्जी में से बाहर निकलना चाह रहे हैं। कहीं बहुत सारी चीज़ों को अगर देख के अनदेखा कर रहे थे तो कहीं उन चीज़ों को सामने से कन्फ्रंट करके सामने से डील करना चाह रहे हैं। और ऑप्शंस का कार्ड कहता है कि जो भी सिचुएशन में आप हैं उसमें से कैसे बाहर निकलें, आप और आपके Partner, इनफैक्ट मैं कहूँगी सिचुएशंस हैं उसमें से कैसे बाहर निकलें, कैसे चीज़ों को सॉल्व करें, उन उसी से रिलेटेड अपने ऑप्शंस को एक्सप्लोर करते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पे देखिए ऑप्शंस एक दो चीज़ों की बात करता है। कुछ Aries के Partner के लिए हो सकता है कि सिचुएशन अगर थोड़ी सी ठीक ठाक नहीं है, किसी भी लेवल पे कॉम्प्लिकेशंस हैं या फिर इश्यूज हैं, तो कैसे उसमें से बाहर निकलें उससे रिलेटेड ऑप्शंस को एक्सप्लोर कर रहे हैं। और कुछ Aries के लिए हो सकता है कि आपके अलावा किसी और से भी कनेक्ट कर रहे हैं, किसी और से भी बातचीत कर रहे हैं, या फिर मैं ये नहीं कहूँगी कि बातचीत कर रहे हैं, मतलब आपके अलावा और भी अपने ऑप्शंस को माइंड में रखते हुए दिख रहे हैं। देखिए ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। ज़्यादा मुझे दिखता है कि जो भी सिचुएशन में आप दोनों हैं अप्रैल मंथ में, कहीं उसमें से कैसे बाहर निकलें उस पे, उसके ऊपर फोकस कर रहे हैं। एंड एंड अप्रैल के लिए फोर ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि कहीं इमोशनली लो फील कर रहे हैं, कोई भी चीज़ उनको वो हैप्पीनेस जॉय नहीं दे पा रही है। होता है ना कभी-कभी सब कुछ हमारे आसपास ठीक-ठाक है, लेकिन हम किसी भी चीज़ को लेकर एक्साइटेड नहीं महसूस कर रहे होते हैं, हम उतना एंथुजियास्टिक चीज़ों को लेकर नहीं हो रहे होते हैं, थोड़ा सा मन उचाट सा हो जाता है, किसी भी चीज़ में मन नहीं लग रहा है, तो उस तरीके की एनर्जीज आपके Partner की Aries रहती हुई दिख रही हैं। इन इट टू स्कोर का कार्ड कहता है जो भी वो इस Relationship से चाहते हैं, आपसे चाहते हैं, उनको लग रहा है बस किसी भी तरीके से वो इस चीज़ को अचीव करना चाह रहे हैं। एंड अब देखते हैं कि अप्रैल मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए अप्रैल स्टार्टिंग के लिए व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड कहता है कि बहुत स्पीड से, बहुत तेज़ी से चीज़ें आगे बढ़ रही हैं। और आप दोनों की एनर्जीज अगर मैं देखूं तो Aries आपने तो लिटरली पॉज लिया हुआ है, रुके हुए हैं, और आपके Partner कहीं राइट फ्रेम ऑफ माइंड में नहीं रह रहे हैं, मैं कहूँगी कि नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड में है। तो देखिए इस सिनेरियो में जो अप्रैल मंथ में हो रहा है उससे आप दोनों की एनर्जीज मैच करती हुई या अलाइन होती हुई नहीं दिख रही हैं। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आप दोनों सेफ सिक्योर होके तो चलना चाह रहे हैं, लेकिन बहुत स्पीड से चीज़ों को आगे बढ़ाना चाह रहे हैं, बहुत तेज़ी से एक ग्रोथ, एक प्रोग्रेस चाह रहे हैं। या फिर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ अप एंड डाउन चीज़ें रह रही हैं, क्योंकि व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड चीज़ों के अप एंड डाउन भी होने की बात करता है, यानी कि किसी दिन बहुत ग्रेट फीलिंग हो सकती है और किसी दिन बहुत लो फीलिंग हो सकती है, किसी दिन बहुत होपफुल हो सकते हैं, बहुत एक उम्मीद किसी चीज़ को के लिए जागती हुई दिख रही है, किसी दिन ना उम्मीद होते हुए दिख रहे हैं। तो फिर से कहूँगी एक स्टेबल कंसिस्टेंट एनर्जीज कहीं कुछ टाइम से अप्रैल स्टार्टिंग में नहीं रह रही हैं, और इसीलिए यहाँ पर अदरवाइज नीड अ ब्रेक का कार्ड कहता है कि थोड़ा सा पॉज लेना चाह रहे हैं। और देखिए शायद इसीलिए Aries आपने एक पॉज लिया हुआ है। और देखिए नीड अ ब्रेक का कार्ड मतलब ये नहीं है कि आप लोग ब्रेक ले रहे हैं एक दूसरे से या ब्रेकअप हो रहा है। नीड अ ब्रेक का कार्ड का मतलब कहता है कि थोड़ा सा you know slow चलना चाह रहे हैं, थोड़ा सा टू मच होता जा रहा है और एकदम से होता जा रहा है, तो एक पेस मेंटेन करना चाह रहे हैं, एक कंसिस्टेंसी मेंटेन करना चाह रहे हैं। और इक्का दुक्का के लिए हो सकता है कि एक ब्रेक भी किसी लेवल पे आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक चाह रहे हैं। एंड मिड अप्रैल कहीं प्लानिंग करता हुआ दिख रहा है जहाँ पे आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक काफ़ी ज़्यादा फ्यूचर को लेकर सोच रहे हैं, उसी से रिलेटेड क्या डायरेक्शन लें, कैसे चीज़ों को अचीव करें जो भी आप दोनों चाहते हैं।
एंड क्या आप लोगों के लिए डिसीजन राइट रहेगा जिसको आप लें, क्या चॉइस आपको लेनी चाहिए, फिर से कहूँगी क्या डायरेक्शन आप लोगों को लेना चाहिए जो भी Relationship में चाहते हैं उसको अचीव करने के लिए, उसी से रिलेटेड या फिर अदरवाइज भी एक फ्यूचर को लेकर सोच रहती हुई दिख रही है, प्लानिंग रहती हुई दिख रही है। डीपर लेवल के लिए क्रम्स का कार्ड कहता है कि थोड़ा सा ऐसे जैसे बोलते हैं ना, कोई चीज़ टूट रही है या फिर बहुत एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड में मिड अप्रैल में नहीं रहते हुए दिख रहे हैं। एंड अप्रैल के लिए special to me and knight of cups के रिवर्स के कार्ड कहते हैं कि आप दोनों के मन में एक दूसरे के लिए बहुत प्यार है, फीलिंग्स हैं, एक दूसरे को बहुत एक स्पेशल ट्रीटमेंट, बहुत एक स्पेशल रियलाइज़ करते हुए आप लोग दिख रहे हैं। एंड uh, कहीं सरफेस लेवल के लिए नाइट ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है थोड़े से इमोशनल हो रहे हैं, सेंटिमेंटल हो रहे हैं, या फिर मैं कहूँगी इमोशनली लो फील कर रहे हैं, इमोशनली थोड़ा सा डाउन फील कर रहे हैं और कहीं Relationship से रिलेटेड ख्वाब देख रहे हैं, सपने देख रहे हैं, लेकिन प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से या तो चीज़ों को नहीं डील कर पा रहे हैं या फिर नहीं कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस सब Aries के लिए डिफर करेंगे। ब्रॉडर लेवल के लिए मैंने सिर्फ और सिर्फ एनर्जीज से रिलेटेड बताया कि इस Relationship में क्या रह सकता है। तो मिक्स ही एनर्जीज अप्रैल मंथ में रह रही हैं। मैं नहीं कहूँगी कि कुछ बहुत ग्रेट हो रहा है, बट यस कुछ ख़राब भी नहीं होता हुआ दिख रहा है। एक प्लानिंग, एक सोच चल रही है, चीज़ें कंसिस्टेंटली हो सकता है ना चल रही हों, तो थोड़ा सा you know state of mind भी अप एंड डाउन होता हुआ दिख रहा है, times positive at times negative रहता हुआ दिख रहा है। तो ये था Aries आप लोगों के लिए अप्रैल 2024 की लव टैरो रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।